Hi friends, welcome to Learn Academy. तो गाइस, आज के इस वीडियो में आपके साथ मैं शेयर करने वाला हूं West Bengal polytechnic admissions दो हज़ार चौबीस की एडमिशन जो है दोस्तों ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी हैं। ऑफिशियल डिटेल्स वीडियो में आपके साथ मैं ऑलरेडी मैं शेयर कर दिया हूं। अगर अभी तक आप देखे नहीं हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, आप लोग ज़रूर जाके देख लीजिएगा। तो चलिए आज के इस वीडियो में बात करने वाला है कि आप लोगों की जो Jexpo Voclet पॉलीटेक्निक एग्जाम्स जो होती हैं वेस्ट बंगाल की, उनमें सिलेक्शन प्रोसेस आप लोगों की क्या रहेगा। इस साल आप लोगों की एंट्रेंस एग्जाम्स होगा या मेरिट बेस में आप लोगों के सिलेक्शंस होने वाला है, ठीक है। तो काफ़ी सारे स्टूडेंट जो है जानना चाहते हैं इस इस टॉपिक पे। अभी भी स्टूडेंट के मन में कन्फ्यूजन्स हैं कि एग्ज़ाम्स एंट्रेंस एग्ज़ाम्स होंगे या नहीं होंगे। तो चलिए आज के इस वीडियो में आपके साथ मैं क्लियर करने वाला हूं कि एंट्रेंस एग्ज़ाम्स होंगे या मेरिट एग्ज़ाम्स होंगे, ठीक है। अगर अगर एंट्रेंस एग्ज़ाम्स नहीं भी हुई तो किस बेसिस में आप लोगों की सिलेक्शंस होने वाला है और Jexpo एंड Voclet के लिए क्या सेफ स्कोर भी रहेगा। तो सभी कुछ जानने के लिए वीडियो को बिल्कुल आप एंड तक देखिएगा। चैनल पर नए हैं तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करके पास में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़, इस साल वेस्ट बंगाल की जो पॉलिटेक्निक एडमिशन्स दो हज़ार चौबीस की हो रही हैं, ठीक है, तो आप लोग की सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेंगे, ठीक है। चलिए मैं आप लोग को मैं बता देता हूँ। जो यहाँ पर Jexpo जो तीन साल की डिग्री होती है जो टेंथ के बाद आप अप्लाई करते हैं, और एक Voclet जो लैटरल एंट्री यानी I T I के बाद वाले कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, या आप टेन प्लस टू साइंस हैं तो आप उस Voclet की एग्ज़ाम्स को देते थे। तो अब जो है ये गवर्नमेंट की तरफ से ये यहाँ पर हटा दिए गए हैं। अब आप लोगों की कोई भी एंट्रेंस एग्ज़ाम्स देने की ज़रूरत नहीं है इस साल, ठीक है। आप लोगों की टोटल सिलेक्शन जो है आप लोगों की मेरिट बेस में होगा, और वो किस बिहाफ में होगा ये मैं आप लोगों को मैं बता देता हूँ, पहले समझा देता हूँ। देखिए, लास्ट कुछ सालों से क्या हो रहा है वेस्ट बंगाल में जो है, और पूरी ही आप देखेंगे कि नंबर ऑफ जो है डिप्लोमा इंजीनियरिंग की वो नंबर्स ऑफ डिग्री जो है वो कम हो, हो रही हैं। खासकर कि वेस्ट बंगाल पॉलिटेक्निक डिप्लोमा की बात करूँ एडमिशन्स के लेकर, तो पहले लगभग यहाँ पे लाख डेढ़ लाख जो है दोस्तों फॉर्म फिलअप होती थी, लेकिन लास्ट ईयर देखी गई है कि यहाँ पे लगभग थर्टी के के आसपास ही जो है यहाँ पर फॉर्म फिलअप हुए थे। इसीलिए क्या है कि स्टूडेंट की मन में उतनी इच्छा नहीं जग पा रही है कि मैं डिप्लोमा इंजीनियरिंग करूं। तो इसलिए यहाँ पर स्टेट गवर्नमेंट ने क्या किया, यही जो एंट्रेंस एग्जाम्स होती थी इसको यहाँ पर पूरी टोटली तरीक़ों से हटा दिए गए हैं। अब आप लोगों की जो सिलेक्शंस होगा वो टोटली मेरिट बेस में आप लोगों की सिलेक्शंस होगा, ठीक है। चाहे आप Jexpo के लिए अप्लाई करें या आप Voclet के लिए अप्लाई करें, ठीक है। तो लेकिन इसमें आप लोगों की सेफ स्कोर क्या रहेंगी, ठीक है, कि Jexpo की क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है और Voclet की क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, चलिए वो मैं आप लोगों को एक बार मैं समझा देता हूँ। देखिए गाइस, अगर आप Voclet के थ्रू से फॉर्म को अप्लाई करेंगे, ठीक है, यानी Jexpo के थ्रू से फॉर्म को अप्लाई करेंगे सॉरी, तो आप लोगों की जो है सिलेक्शंस कि जो सेफ स्कोर है वो क्या रहेंगे। देखिए सबसे पहली बात तो जो है कि देखिए अगर इस साल अगर आप लोगों की मेरिट बेस हो रही है, ठीक है, तो ये ज़रूर आप ख्याल रखिए, अगर मेरिट बेस में हो रही हैं तो numbers of form fill up भी ज़्यादा होंगी, ठीक है। अगर numbers of form fill up ज़्यादा होंगी तो जिनका सबसे ज़्यादा टेंथ में जिनका सबसे ज़्यादा टेंथ में ज़्यादा मार्क्स रहेगा उनकी सबसे अच्छी कॉलेज जो है आप लोगों को देखने को मिलेंगे। मान लीजिए कोई कैंडिडेट है जिन्हें मैकेनिकल फील्ड से ही करना है, ठीक है, तो उनका रैंक भी अच्छा होना चाहिए। लगभग मान लीजिए अगर आपकी एक से लेकर फाइव हंड्रेड के आसपास अगर रैंक रहेंगी तो आपको जो है एक अच्छी ब्रांच जो है आपको मनपसंद सा मिल पाएंगे। मान लीजिए आपको मैकेनिकल लेने की मन है और आपको मनपसंद कॉलेज या मनपसंद आपको ब्रांच ही नहीं मिला तो फिर जो है आप उसके लिए सेटिस्फाई नहीं होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे Jexpo के लिए तो टोटली यहाँ पे जो है जिनका नंबर्स ऑफ मार्क्स ज़्यादा रहेंगे टेंथ में वो सभी यहाँ पर जो है उनकी अच्छी कॉलेज ज़्यादा से ज़्यादा मिलने के चांस रहेंगे। और सभी के मन में ये रहती है कि मुझे गवर्नमेंट कॉलेजेस ही मिलें, ठीक है। हालांकि यहाँ पे गवर्नमेंट स्पॉन्सर्स कॉलेज भी रहती है जहाँ पर आपको फ़ीस थोड़ी सी ज़्यादा पे करनी होती है, वहाँ पे आप लोगों को मौका जो है मिल जाता है। लेकिन अगर आप वोकलेट आप Jexpo के थ्रू से फॉर्म फिलअप कर रहे हैं तो ये आप ध्यान रखिएगा कि आपकी नंबर ऑफ़ मार्क्स जो है दोस्तों वो वो मैक्सिमम रहनी चाहिए एक अच्छी कॉलेज के लिए, ठीक है। इसके बाद जो मैं ब्रांच वाइज कौन सी कौन सी अच्छी कॉलेज है, ठीक है, वो मैं आपको एक सेपरेट वीडियो में बहुत जल्द मैं लाने वाला हूँ अपने चैनल पे, हर ब्रांच के लिए कि कौन सी कॉलेज की कौन सी ब्रांच यहाँ पर बेस्ट है। और यहाँ अब वोकलेट एग्ज़ाम्स की अगर मैं बात करूँ, जो इनके लिए सेफ स्कोर क्या होगा, जो यहाँ पर टेन प्लस टू यानी एच एस के बाद और I T I वाले कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई करेंगे, तो इनके लिए यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा। मान लीजिए यहाँ पे टेन प्लस टू में जिनका सबसे ज़्यादा मार्क्स रहेगा उनकी यहाँ पे सिलेक्शन होंगे, और I T I में जिनका सबसे ज़्यादा मार्क्स रहेगा उनका यहाँ पर वोकलेट में जो है अच्छी ब्रांच भी आपको मिलेंगी, साथ ही साथ आप अपना मनपसंद कॉलेज भी ले सकते हैं। लेकिन वोकलेट में एक्चुअली होती क्या है दोस्तों, यहाँ पे जो नंबर्स ऑफ सीट रहती है वो थोड़ी सी कम रहती है। लगभग मान लीजिए अगर लास्ट ईयर की बताऊं कि लगभग आठ हज़ार के आसपास जो यहाँ पे वोकलेट की सीट थी, ठीक है। अब आपकी I T I के थ्रू से अगर आप फॉर्म फिलअप करेंगे वोकलेट की I T I के बेसिस पे अगर आप एडमिशन्स लेंगे तो आपकी नंबर्स ऑफ मार्क्स ज़्यादा रहेंगे, तो आपकी बेटर चांस है कि आप अपने मनपसंद का कॉलेज साथ ही साथ आप अच्छा ब्रांच भी आप ले सकेंगे। अगर आपको इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, सिविल जैसे ब्रांच को अगर आपको करना हुआ तो, ठीक है। तो ये आप माइंड पे रखिएगा। और लगभग अगर मैं बात करूँ तो सेफ स्कोर की बात करूँ, अगर I T I के थ्रू से अगर आप अप्लाई करेंगे जिनका परसेंटेज यहाँ पे नाइन्टी के अबव रहेंगे तो वो टोटली जो है उनकी यहाँ पे चांसेस रहेंगी यहाँ पर आप लोगों की गवर्नमेंट कॉलेजेस को मिलने का, ठीक है। इसके लिए वोकलेट की अभी तो यहाँ पे सीट जारी नहीं हुए हैं कि वो वोकलेट में कितनी सीट्स हैं कॉलेजेस में और वो और वो और Jexpo में भी कितनी सीट्स हैं वो डिस्क्लोज अभी कॉलेज की तरफ से नहीं किए गए हैं, अभी फॉर्म फिलअप चल ही रहे हैं, ठीक है। तो इसके लिए थोड़ी सी अभी आप वेट कीजिए। फ़िलहाल अभी तो इस साल यहाँ पे जो है आप लोगों की टोटली मेरिट बेस में होने वाला है, तो Voclet में भी इस साल जो है numbers of form fill up ज़्यादा ही रहने वाली है, ठीक है। तो चलिए आशा करता हूँ कि ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगा होगा, ठीक है, क्योंकि वेस्ट बंगाल में हर एक साल जो है आप लोगों की एंट्रेंस एग्ज़ाम्स के थ्रू से ही जो है आप लोगों को पॉलिटेक्निक में एडमिशन्स मिलता था, लेकिन इस साल जो है आप लोगों को डायरेक्ट मेरिट के बेसिस में आप लोगों की सिलेक्शंस होने जा रहा है। तो आशा करता हूँ कि आप लोग इसमें आप लोगों को ये इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा होगा। आप लोग कहीं से भी हैं, स्टेट से, किसी भी राज्य से हैं, आप लोग फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, ठीक है। तो ये इन्फॉर्मेशन कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ अपने टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।